Good morning friends, target high में आप सभी का स्वागत है। दोस्तों एक बार फिर से सेंटर गवर्नमेंट से भर्ती विज्ञापन आ चुका है। डायरेक्ट रिक्रूटमेंट है दोस्तों, आपको इसमें परमानेंट पोस्टिंग दी जाएगी और भारत के सभी स्टेट के कैंडिडेट इसमें अप्लाई कर पाएंगे। ऑल इंडिया ये भर्ती रहने वाला है। तो दोस्तों वीडियो में आगे बढ़ने से पहले अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो सब्सक्राइब कर लें और अपने दोस्तों के साथ भी शेयर करें। साथ में दोस्तों आप Telegram channel और Whatsapp Channel भी को ज्वाइन कर सकते हैं, वहां से आपको नोटिफिकेशन का पीडीएफ मिल जाएगा। और दोस्तों इसमें भारत के सभी स्टेट के कैंडिडेट अप्लाई कर पाएंगे। तो दोस्तों चलिए बढ़ते हैं इन्फॉर्मेशन की ओर। ये भर्ती विज्ञापन दोस्तों Bhopal memorial hospital and research centre से जारी किया गया है। तीस नौ दो हज़ार तेईस को भर्ती विज्ञापन जारी हुआ है। सेंटर गवर्नमेंट की जॉब रहने वाली है। इसमें देख सकते हैं डायरेक्ट रिक्रूटमेंट ये है। ICMR Bhopal memorial hospital and research centre से भर्ती विज्ञापन जारी हुआ। The last date of submission of application तीस दस दो हज़ार तेईस, तीस अक्टूबर तक दोस्तों आपको समय दिया जा रहा है, शाम को पाँच बजे तक आपको अपना आवेदन जमा करने के लिए। अब बात कर लेते हैं इसमें पोस्ट की। तो देख सकते हैं पहला जो पोस्ट है वो सिविल इंजीनियर के लिए है, नंबर ऑफ पोस्ट एक शामिल है। ट्यूटर नर्सिंग कॉलेज के लिए पाँच पोस्ट है। NURSING OFFICER के लिए दोस्तों ग्यारह पोस्ट है। मेडिकल रिकॉर्डर ऑफिसर के लिए एक पोस्ट है। असिस्टेंट अकाउंटेंट ऑफिसर के लिए एक पोस्ट है। वार्डन के लिए दोस्तों एक पोस्ट है। साथ में डाइटिशियन के लिए दोस्तों एक पोस्ट है। साइकेट्रिक टेक्नीशियन के लिए एक पोस्ट है। मेडिकल सोशल वर्कर के लिए दोस्तों तीन पोस्ट है। ऐसे करके दोस्तों ये भर्ती विज्ञापन जारी हुआ। ये जो पोस्ट है ग्रुप बी का है। ग्रुप सी की बात कर लेते हैं तो इसमें दोस्तों टेक्नीशियन के पोस्ट है, नॉन मेडिकल और मेडिकल। तो देख लेते हैं टेक्नीशियन में कौन-कौन से पोस्ट हैं। सबसे पहले देख सकते हैं पैथोलॉजी टेक्नीशियन के लिए है, नंबर ऑफ पोस्ट एक शामिल है। और ट्रांसफ्यूजन मेडिसिन के लिए दोस्तों एक पोस्ट है। ऑप्थेल्मोलॉजी के लिए दोस्तों एक पोस्ट है। पल्मोनरी मेडिसिन वाले टेक्नीशियन के लिए एक पोस्ट है। RADIOGRAPHER के लिए एक पोस्ट है। और मैनीफोल्ड टेक्नीशियन के लिए दोस्तों दो पोस्ट इसमें शामिल कर लिया गया है। टोटल टेक्नीशियन की पोस्ट की बात करें तो सात टोटल इसमें पोस्ट शामिल है। और नॉन मेडिकल जो टेक्नीशियन है उसमें एक ही पोस्ट शामिल है। बात कर लेते हैं दोस्तों pharmacist की। तो pharmacist की दोस्तों टोटल नंबर ऑफ पोस्ट एक शामिल है। स्टोर कीपर के लिए एक ही पोस्ट है और पर्सनल असिस्टेंट के लिए पाँच पोस्ट है। कुक के लिए दोस्तों एक पोस्ट है। अटेंडेंट मेडिकल के लिए चार पोस्ट है। टोटल दोस्तों जो टेक्नीशियन ग्रुप सी के जो पोस्ट है वो भी बीस टोटल इसमें पोस्ट शामिल किया गया है।
और इसमें दोस्तों भारत के सभी स्टेट के कैंडिडेट अप्लाई कर पाएंगे। डायरेक्ट आपको इसमें डायरेक्ट रिक्रूटमेंट रहने वाला है, आपको इसमें परमानेंट पोस्टिंग दी जाएगी। दोस्तों इसमें हम बात कर लेते हैं आपसे क्वालिफिकेशन क्या मांगा जा रहा है। तो सबसे पहले हम ग्रुप बी की बात करेंगे जिसमें सिविल इंजीनियर का पोस्ट है। नंबर ऑफ पोस्ट देख सकते हैं एक ही शामिल है। आपको दोस्तों इसमें क्वालिफिकेशन में आपसे बैचलर इंजीनियरिंग या बैचलर ऑफ टेक्नोलॉजी डिग्री होना चाहिए। सिविल इंजीनियरिंग का दोस्तों आपके पास कोर्स कंप्लीट होना चाहिए। लेवल सेवन का आपको सैलरी दिया जाएगा। बेसिक देख सकते हैं उन फोर्टी फोर थाउजेंड से वन लाख फोर्टी टू थाउजेंड आपका बेसिक रहने वाला है। थर्टी इयर्स आपको एज लिमिट दिया गया है। ट्यूटर नर्सिंग कॉलेज के लिए बात करें दोस्तों तो आपसे इसमें master of science nursing MSc nursing आपके पास कंप्लीट होना चाहिए। साथ में नर्सिंग काउंसिल में रजिस्ट्रेशन, किसी भी स्टेट या इंडियन नर्सिंग काउंसिल में आपका रजिस्ट्रेशन होना चाहिए। लेवल सेवन का ही आपको सैलरी दिया जाएगा। नंबर ऑफ पोस्ट पाँच शामिल है। नेक्स्ट बात करें दोस्तों NURSING OFFICER के लिए तो इसमें आपसे क्वालिफिकेशन में आपके पास बीएससी ऑनर्स से होना चाहिए नर्सिंग, या फिर आपके पास regular course bachelor of science in nursing. आपके पास दोस्तों बीएससी नर्सिंग का कोर्स कंप्लीट किए हैं तो आप इसमें आवेदन कर पाएंगे। साथ में इसमें डिप्लोमा वाले कैंडिडेट भी आवेदन कर पाएंगे, diploma in general nursing midwifery, और आपके पास वन ईयर का एक्सपीरियंस भी होना ज़रूरी है। और दोस्तों टोटल इसमें नंबर ऑफ पोस्ट ग्यारह शामिल है। थर्टी इयर्स आपको एज लिमिट दिया जा रहा है। मेडिकल रिकॉर्डर ऑफिसर की बात करें तो बैचलर डिग्री आपके पास कंप्लीट होना चाहिए, साथ में diploma in medical recorder technology भी आपके पास कंप्लीट होना चाहिए। एक्सपीरियंस भी आपके पास होना ज़रूरी है दोस्तों, टू इयर्स का एक्सपीरियंस इन मेडिकल रिकॉर्डर में होना चाहिए किसी भी हॉस्पिटल से। थर्टी इयर्स आपको एज लिमिट दिया गया है। पे लेवल आपका सिक्स रहने वाला है। नेक्स्ट हम बात कर लेते हैं दोस्तों अकाउंटेंट के लिए। तो अकाउंटेंट में आपके पास सेम फील्ड में डिग्री होना चाहिए और टू इयर्स का आपसे एक्सपीरियंस भी मांगा जा रहा है। वार्डन में आपके पास bachelor degree in hotel management का अगर आपके पास कोर्स कंप्लीट है, होटल मैनेजमेंट या होम साइंस का, तो आप इसमें आवेदन कर पाएंगे। प्लस आपके पास वन ईयर का इंजीनियरिंग कोर्स कंप्लीट होना चाहिए। और दोस्तों डाइटिशियन के लिए मास्टर डिग्री कंप्लीट होना चाहिए फूड एंड न्यूट्रिशन में। हम बात कर लेते हैं टेक्नीशियन के लिए, तो साइकेट्रिक टेक्नीशियन में देख सकते हैं आपके पास bachelor degree in pathology from recognise university के साथ होना चाहिए। प्लस दोस्तों आपके पास टू इयर्स का एक्सपीरियंस होना ज़रूरी है। हंड्रेड बेड के हॉस्पिटल में अगर आपके पास ये एक्सपीरियंस है तो आप इसमें आवेदन कर पाएंगे। लेवल सिक्स का आपको इसमें सैलरी दिया जाएगा। मेडिकल सोशल वर्कर के लिए दोस्तों आपके पास bachelor degree in social work में होना चाहिए। सोशल वर्क या सोशियोलॉजी से अगर आपके पास डिग्री है और दो साल का एक्सपीरियंस है तो आप इसमें दोस्तों आवेदन कर पाएंगे। लेवल सिक्स का ही आपको सैलरी दिया जाएगा। बेसिक सैलरी देख सकते हैं पैंतीस से एक लाख बारह हज़ार रुपये आपकी बेसिक सैलरी रहने वाली है।
अब दोस्तों हम टेक्नीशियन में नॉन मेडिकल और मेडिकल वाले टेक्नीशियन की बात करेंगे। सबसे पहले नॉन मेडिकल में देख लेते हैं तो लेवल फाइव की आपकी सैलरी रहेगी उनतीस हज़ार से बानवे हज़ार रुपये। आपके पास क्वालिफिकेशन में bachelor degree in science from recognise university with one year working experience in medical institute. दोस्तों आपके पास बीएससी कंप्लीट होना चाहिए और किसी भी मेडिकल इंस्टीट्यूट से आपके पास एक साल का एक्सपीरियंस होना चाहिए या फिर आपके पास ट्वेल्थ पास होना चाहिए साइंस स्ट्रीम के साथ और आपके पास डिप्लोमा होना चाहिए। और दोस्तों इसमें डिप्लोमा वाले कैंडिडेट से दो साल का एक्सपीरियंस मांगा जा रहा है। और हम बात कर लेते हैं दोस्तों टेक्नीशियन मेडिकल वालों के लिए, जिसमें टोटल सात पोस्ट हैं और इसमें अलग अलग टेक्नीशियन के पोस्ट हैं। देख सकते हैं pathology technician, transfusion medicine, ophthalmology technician, pulmonary medicine, radiographer और मैनीफोल्ड। इसमें आपसे क्वालिफिकेशन में दोस्तों आपके पास बैचलर डिग्री कंप्लीट होना चाहिए साइंस सब्जेक्ट के साथ from recognise university with one year के वर्किंग एक्सपीरियंस के साथ आपके पास ये बैचलर डिग्री कंप्लीट होना चाहिए। आपका जो एक्सपीरियंस है दोस्तों मेडिकल इंस्टीट्यूट में होना चाहिए। और यदि आपके पास क्लास ट्वेल्थ पास है साइंस स्ट्रीम के साथ और रिलेटेड फील्ड में आपके पास डिप्लोमा होना चाहिए। जैसे कि अगर आप पैथोलॉजी के लिए अप्लाई कर रहे हैं तो आपके पास डीएमएलटी या फिर आपके पास बीएमएलटी कंप्लीट होना चाहिए। और यदि आप ट्रांसफ्यूजन मेडिसिन के लिए अप्लाई कर रहे हैं तो आपके पास ट्रांसफ्यूजन मेडिसिन में रिलेटेड फील्ड में डिग्री डिप्लोमा होना चाहिए। ऑप्थेल्मोलॉजी में दोस्तों आपके पास ऑप्थेल्मोलॉजी का डिग्री या डिप्लोमा होना चाहिए। पल्मोनरी मेडिसिन के लिए पल्मोनरी वाले कैंडिडेट अप्लाई करेंगे। RADIOGRAPHER के लिए दोस्तों आपके पास RADIOGRAPHER का डिग्री या डिप्लोमा होना ज़रूरी है। ऐसे करके दोस्तों जिस भी पोस्ट के लिए आप अप्लाई करेंगे सेम फील्ड में आपके पास डिग्री डिप्लोमा होना चाहिए। आपकी इसमें सैलरी देख सकते हैं लेवल फाइव का आपको सैलरी दिया जाएगा और बेसिक सैलरी है आपकी उनतीस हज़ार से बानवे हज़ार रुपये आपकी सैलरी रहेगी और सत्ताईस ईयर्स इसमें एज लिमिट दिया गया है, साथ में आपको एज रिलैक्सेशन भी दिया जाएगा। दोस्तों अगर आप lab technician के लिए सेंटर या किसी भी स्टेट गवर्नमेंट की तैयारी कर रहे हैं तो आपके लिए दोस्तों हमारे पास प्रीवियस क्वेश्चन पेपर है। अभी हाल ही में दोस्तों सेंटर गवर्नमेंट से बहुत जगह से भर्ती विज्ञापन जारी हुआ, जैसे ईएसआईसी से भर्ती विज्ञापन जारी हुआ, साथ में डीईएसएसबी से भर्ती विज्ञापन जारी हुआ था और इसरो से भी दोस्तों भर्ती विज्ञापन जारी हुआ था। अगर आप इनकी तैयारी कर रहे हैं तो आपके लिए हमारे पास प्रीवियस क्वेश्चन पेपर है, आप व्हाट्सएप पे संपर्क करें। टोटल आपको तीस प्रीवियस क्वेश्चन पेपर मिलेगा। उसके लिए दोस्तों मात्र आपको वन फिफ्टी रुपये पे करना होगा और इसमें दोस्तों आपको सेंटर गवर्नमेंट और स्टेट गवर्नमेंट के क्वेश्चन पेपर मिलेंगे, तो आप व्हाट्सएप पे संपर्क करें। हमारा WhatsApp number double eight two one nine six two seven seven nine, इस नंबर पे दोस्तों आप संपर्क कर सकते हैं। आपको ये प्रीवियस क्वेश्चन पेपर मिल जाएगा। तो दोस्तों चलिए बढ़ते हैं नेक्स्ट पोस्ट की ओर। तो pharmacist के लिए देख लेते हैं। pharmacist में आपसे क्वालिफिकेशन में ट्वेल्थ पास होना चाहिए साइंस स्ट्रीम के साथ, और टू इयर्स का आपसे डिप्लोमा इन फार्मेसी में होना ज़रूरी है। साथ में आपका फार्मेसी काउंसिल में रजिस्ट्रेशन होना भी चाहिए। स्टोर कीपर के लिए दोस्तों आपके पास ट्वेल्थ पास होना चाहिए, diploma in pharmacy with two years के एक्सपीरियंस के साथ होना चाहिए। दोस्तों अगर आपके पास फार्मेसी में डिप्लोमा है और दो साल का आपके पास एक्सपीरियंस है स्टोर कीपर में, तो आप इसमें भी आवेदन कर पाएंगे स्टोर कीपर के पोस्ट के लिए। और नेक्स्ट हम बात कर लेते हैं दोस्तों पर्सनल असिस्टेंट और कुक के लिए। तो पर्सनल असिस्टेंट में आपके पास ट्वेल्थ पास होना चाहिए, साथ में सेम फील्ड में आपके पास स्किल होना भी ज़रूरी है। कुक की बात कर लें तो आपके पास टेंथ पास और टू इयर्स का कुक में एक्सपीरियंस होना चाहिए। कुकिंग का आपको दो साल का एक्सपीरियंस आना चाहिए। Twenty seven years age limit दिया गया है। लेवल टू का आपको सैलरी दिया जाएगा। अटेंडेंट मेडिकल के लिए बात कर लेते हैं तो ट्वेल्थ पास साइंस स्ट्रीम वाले कैंडिडेट इसमें आवेदन कर पाएंगे। लेवल टू का ही आपका सैलरी रहेगा। ट्वेंटी सेवन ईयर्स इसमें एज लिमिट दिया गया है। दोस्तों इसमें हम बात कर लेते हैं आपको अप्लाई कैसे करना है। तो आपको दोस्तों ऑफलाइन के माध्यम से आवेदन करना होगा। इसमें आपको बताया जा रहा है the candidate must submit the application in the prescribe form and paste recent passport size photograph, all the document in passport of educational qualification, date of birth, experience, caste must be self attested, include photograph on the application form and may be send only through by speed post या रजिस्टर्ड पोस्ट के माध्यम से दोस्तों आपको अपना आवेदन जमा करना होगा। ऑफलाइन दोस्तों आपको अपना आवेदन जमा करना होगा। एप्लीकेशन फॉर्मेट आपको इसके ऑफिशियल एड्रेस पे भेजना है। एड्रेस देख सकते हैं, आपको बताया गया है director Bhopal memorial hospital and research centre, Raisen bypass road, Bhopal में दोस्तों आपको यह आवेदन जमा करना है। लास्ट डेट देख सकते हैं तीस दस दो हज़ार तेईस शाम को पाँच बजे तक आपको समय दिया जा रहा है। तीस अक्टूबर इसका लास्ट डेट रहने वाला है। आपको दोस्तों इसी पीडीएफ पे एप्लीकेशन फॉर्मेट मिल जाएगा, उसको आपको फिल करके और सभी रिक्वायर्ड डॉक्यूमेंट अटैच करके इसके ऑफिशियल एड्रेस पे भेजना है। ये आपको एड्रेस बता दिया गया है और आपको इसमें एप्लीकेशन फ़ीस भी पे करना होगा। एप्लीकेशन फ़ीस कितना पे करना है देख सकते हैं, इसको भी आपको बताया गया है। एप्लीकेशन फ़ीस दोस्तों आपको डिमांड ड्राफ्ट के रूप में बनवाना होगा। पाँच सौ नब्बे रुपये का आपको डिमांड ड्राफ्ट बनवाना है और ये एप्लीकेशन फ़ीस केवल जनरल कैंडिडेट, ईडब्ल्यूएस और ओबीसी वाले ही पे करेंगे। बाकी जितने भी अदर कैंडिडेट हैं, एससी एसटी कैंडिडेट और फिजिकल हैंडीकैप, साथ में किसी भी कैटेगरी के वुमेन कैंडिडेट हैं, उनके लिए दोस्तों एप्लीकेशन फ़ीस नील रखा गया है। केवल इसमें जनरल कैंडिडेट, साथ में ओबीसी वाले और ईडब्ल्यूएस के कैंडिडेट ही आप अपना एप्लीकेशन फ़ीस पे करेंगे। तो दोस्तों और इसमें हम बात कर लेते हैं आपका सिलेक्शन प्रोसेस क्या है। तो सिलेक्शन प्रोसेस दोस्तों रिटन एग्जाम के माध्यम से आपका सिलेक्शन होने वाला है। इसके लिए भी आपको इसमें बताया गया है, only short listed candidate will be call to attend the written test. Admit card to the eligible short listed candidate shall be send by email या आपको इसके ऑफिशियल वेब, वेबसाइट पे अपलोड कर दिया जाएगा। दोस्तों केवल शॉर्ट लिस्टेड कैंडिडेट को ही इन्फॉर्म किया जाएगा रिटन टेस्ट के लिए, और इसकी जानकारी या तो आपको ईमेल के द्वारा बता दी जाएगी या फिर by uploading on the institute website, इसके ऑफिशियल वेबसाइट पे अपलोड कर दिया जाएगा। और 30/10/2023 तक दोस्तों आपको समय दिया गया है आवेदन करने के लिए। आप आवेदन कर दें, आपको ऑफलाइन ही आवेदन करना होगा। एप्लीकेशन फॉर्मेट ये रहा, आप इसको डाउनलोड कर लीजिएगा Telegram channel से, वहाँ से आप इसको इजी तरीके से डाउनलोड कर पाएंगे या फिर आप इसके ऑफिशियल वेबसाइट के माध्यम से भी डाउनलोड कर पाएंगे। ये इसका ऑफिशियल वेबसाइट है, Bhopal memorial hospital and research centre के ऑफिशियल वेबसाइट के माध्यम से दोस्तों आप डाउनलोड कर पाएंगे। तो दोस्तों जानकारी अच्छी लगी हो तो लाइक ज़रूर करें और अपने दोस्तों के साथ शेयर करें। चैनल पे नए हैं तो सब्सक्राइब कर लें और Telegram channel और Whatsapp Channel का लिंक दोस्तों आपको नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। और आप, अगर आपको प्रीवियस क्वेश्चन पेपर चाहिए तो व्हाट्सएप पे संपर्क करें, व्हाट्सएप नंबर भी दोस्तों आपको नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। Thank you so much.